तो आपको LG के फोन्स याद होंगे, even कुछ लोगों के पास तो अभी भी उनके फोन्स चल रहे हैं सबसे पहले तो I am sorry for your loss क्योंकि 31st July 2021 को LG ने announcement की थी कि वो अपना phone division अब बंद कर रहे हैं इसका main reason था उनके consecutive losses जो 6 सालों में 4.5 billion dollars तक पहुँच गए थे LG के phones को लोग इसलिए पसंद करते थे क्योंकि वो हमेशा कुछ अलग करने की कोशिश करते थे लेकिन LG ने इस concept को थोड़ा overuse कर दिया उनके LG G5 के module वाला gimmick बिल्कुल flop हुआ LG G6 पी खास नहीं था और बाकी phones के मुकाबले में महंगा था LG G7 में थोड़ी fighting spirit दिखी क्योंकि इसमें एक unique soundbox speaker system था which was quite impressive तो LG ने ऐसे feature का क्या किया जो सबको पसंद आया इन्होंने G8 में उस feature को हटा दिया और एक weird सी second screen इंट्रोड्यूस कर दी उनके अगले flagship LG Wing का inspiration इन्होंने एक feature phone से लिया जो के 2007 में release हुआ था तो इतनी सारी wrong choices के बाद ये 4.5 billion dollars का loss justify होने लग जाता है